दोस्तो अगर आप भी भारत और श्री लंका के बीच एशा कप के सूपर फोर मुकाबला देखने के लिए उस साही तो तो वीडियो को जरू लैक किजिएगा दोस्तो श्री लंका से पिछले एशा कप का हिसाब चुकता करने के लिए आर प्रेम दासा इस्टेडियम पर भारतिय टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने अपनी नई प्लेंग 11 टीम के साथ कदम रख दिये हैं खिरकार तोस के बाद मुकाबला हो गया है शुरू शुमन गिल रोहित शर्मा ने बल्ले बाजी करते हुए जड़दियें कितने रन क्या चल रहा है स्कोर सब आपको वीडियो में दिखाने जारे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और शिरी लंका म अपने रोमांच पर जारी है और यहां पर भारतिय टीम को अगर फाइनल तक पहुंचना है तो तीन मुकाबले और जीतने पड़ेंगे और सभी को उस मुकाबले का तो बेसबरी से इंतजार है जो कि भारत और पाकिस्तान के बीच आर प्रेम दासा क्रिकेट स्टेडियम प और यहां पर अगर हम आपको बता दें कि भारत और शिरिलंका के बीच अब एशिया कप के सूपर फोर का यह दूसरा मुकाबला आर प्रेम दासा क्रिकेट अकेडिमी स्टेडियम पर खेला जा रहा है जा आप सबीस मुकाबले को कोलंबो से सीधा लाइव देख सकोगे वह अगर बात करें मैच के बारे में तो दोस्तों हम आपको बता दें कि एक तरफ जहां रोहित शर्मा कप्तान है तो वहीं दूसरी तरफ दसुन सना का सिरिलंका की टीम की कमान संभाल रहे हैं और आपको यह बिल्कुल भी नहीं भूलना चाहिए कि शिरिलंका की टीम ने अब टीम के खिलाफ क्योंकि उनकी गेंदवाजी भारत के मुकाबले काफी जादा अच्छी है वहीं अगर आपको बताते हुए चलें कि भारत और श्रीलंका के बीच अगर आप अपनी टेली वीजन पर यह मुकाबला लाइव देखना चाहते हैं तो इस्टारी स्पोर्स नेट तो दोस्तो आज तक भारत और श्रीलंका के बीच अब तक इंटरनेशनल क्रिकेट मुकाबलों में 165 मैच खेले गए हैं जहां 96 मैच में भारत की टीम ने जीत हासिल की है तो वहीं 57 मैच में श्रीलंका की टीम को जीत मिली है तो आप इन आकड़ों से तो अंदाजा लगा स सकते हैं कि भारत ये टीम काफी जादा मजबूत है श्रीलंका के खिलाफ बंडे क्रिकेट में तो वहीं बात करें अगर मौसम विवाग द्वारा जारी जानकारी के बारे में तो दोस्तों मौसम विवाग का कहना है कि भारत और श्रीलंका के बीच जो यह मुकाबला आर प् की बारिश की संभावना जरूर वहां जटाई गई है तो जिसके चलते सभी भारतिये यही उमीद करेंगे कि यह मुकाबला हम सभी को पूरा खिला जाता हुआ ना जा रहा है वहीं अगर बात की जाए प्लेंग 11 टीम के बारे में तो दोस्तो पहले आपको हम भारत की प्लेंग 11 टीम बताते हुए चलते हैं तो भारत की तरप से आप सभी को जो खुलाडी खेलते हुए नजर आने वाले हैं उसमें कप्तान रोहित शर्मा के साथ पारी की शुरुवात शुमन गिल कर रहे हैं तो वहीं फिर मध्यम क्रम में विराट कोली स्रेशयर इशान किशन हार्दिक पांडिया रविंद्र जड़ेजा को मौका दिया गया है और फिर गेंदोवाजी, शार्दुल ठाकुर, कुल्दी, पियादव, मुहमद, शमी और जस्पृत बुमरा संभालते हुए नजार आ रहे हैं तो वहीं अगर बात की जाए शिरिलंका की टीम के बारे में तो शिरिलंका की तरप से पथुम निसंका और दिमुत करुना रतने पारी की शुरुवात करेंगे तो वहीं फिर मध्यम क्रम में कुशल मैंडिस, साधीरा समर विक्रमा, चरित असलंका, धननजडी सिल्वा, दसुन सनाका, दुनित वालिलेज, महिस्तिक्षना, कसुन रजीता और मतिसा पतिराना खिलते हुए नजार आ रहे हैं